इंटरनेट पर दही जमाने वाली ये मशीन काफ़ी वायरल हो रही थी तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये गैजेट। मैंने कहा सभी के घर में दही की ज़रूरत तो पड़ती पड़ती है। आ, सर्दी हो चाहे गर्मी दही तो हमें चाहिए चाहिए। तो फिर मैंने इसको ऑर्डर कर दिया और अब मैं चेक करूँगी कि क्या रियल में इसमें दही जमता है और जमता है तो कितने टाइम में जमता है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊँगी। डिटेल्स में बताऊँगी ऑनेस्टली बताऊँगी सो वीडियो में बने रहिएगा। बहुत अच्छा गैजेट लगा और अगर ये वर्क करता है तो रियली आपके लिए काफ़ी हेल्प हो जाएगी। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मैं बहुत ही मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाती हूँ अच्छे अच्छे गैजेट खुद मंगाती हूँ और आपके लिए ऑनेस्टली रिव्यू देती हूँ कि आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। कुछ लोगों को नॉलेज नहीं होती है तो उनको नॉलेज भी देती हूँ कि इस तरह के गैजेट भी मार्केट में मिलते हैं। So please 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 friend video को लाइक ज़रूर करना, वीडियो को शेयर करना। तो यहाँ पे तो ये कर्ड मेकर देखने में कुछ इस तरह का है। नीचे इसमें एक मशीन दी हुई है और ऊपर एक स्टील का कटोरा है जिसको इसमें फिट करना होता है और इसमें एक प्लग भी लगा हुआ है। इसकी एक लिड भी है, बस इस लिड को लगाना है और प्लग को मतलब इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करके ऑन करना है।
चलिए फ्रेंड्स, अब हम ट्राई करते हैं, इसमें दही जमा करके देखते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगी, इसका जो बाउल है ना, इसकी कैपेसिटी है पूरी एक लीटर की। इसमें सारी डिटेल्स दी हुई है। ये देखिए, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है। क्या क्या लिखा है थोड़ा सा बता देती हूँ कि इसकी जो कैपेसिटी है वो एक लीटर की है। साथ ही साथ ये जो मटेरियल है इसमें वो फ़ूड ग्रेड पीपी मटेरियल है जो कि काफ़ी सेफ़ है है ना। और इसमें बस यही सब लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिएगा। मेन चीज़ मैंने बता दी है कि ये एक लीटर कैपेसिटी का है, एक लीटर दूध आप इसमें जमा सकते हैं। तो फ़िलहाल मैंने ट्राई करने के लिए ले लिया है एक गिलास दूध जो कि 250 ml है। ठीक है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए 250 ml दूध मैंने यहाँ पे ले लिया है। तो दूध को क्या करेंगे, हम इस बाउल में डालेंगे। एक लीटर का है तो ये देखिए एक चौथाई हिस्सा ही इसमें भरा है। अब हमें दूध में डालना होगा जामन, तब तो हमारा दही जमेगा ना। तो एक चम्मच हम यहाँ पे दही ले लेते हैं और इसमें हम डाल देंगे। मैंने बिल्कुल नॉर्मल दूध लिया है, कोई गर्म नहीं है ना गुनगुना है। इसमें हम अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसका ढक्कन कर देते हैं बंद। ठीक है, अब मैं लगाऊंगी इसका प्लग। तो मेरे सेटअप में इलेक्ट्रिसिटी की बोर्ड की व्यवस्था नहीं है तो मैंने यहाँ पे रख लिया है। और ये जो इसका प्लग है दही जमाने वाली मशीन का, इसको हम इसमें लगा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसकी बत्ती जलने लगी है। तो अब हम इसको छोड़ेंगे, देखते हैं कितनी देर में दही जम के तैयार होता है। ठीक है, फिर मैं आपको टाइमिंग बताऊंगी कि कितनी देर में इसमें दही बना है, क्या ये सही है हमारे लिए या नहीं है।
तो फ्रेंड्स, इसको मैं क्या करती हूँ, अंदर वाली किचन में शिफ्ट कर देती हूँ क्योंकि मुझे लगता है दही बनने में काफ़ी टाइम लग जाएगा और मुझे एक डेढ़ घंटे बाद अभी मार्केट भी जाना है, तो बच्चे फैला ना दे तो मैं इसको अंदर शिफ्ट कर देती हूँ।
तो यहाँ पे हमने अंदर किचन में इसको रख दिया है और एक घंटे बाद मैं ज़रूर इसको देखने आऊँगी। तो एक घंटे बाद जब मैं इसको देखने आई तो उस, यहाँ पर ढक्कन में देखिए पानी जैसे भाप बनती है ना तो पानी इकट्ठा हो जाता है ढक्कन में, बिल्कुल वैसे इकट्ठा हो रहा था और हल्की हल्का सा गर्म भी था ढक्कन। अब मैं आई हूँ शाम को पाँच घंटे बाद। जी हाँ फ्रेंड्स, पाँच घंटे बाद आई हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं ढक्कन में कितनी ज़ोर से पानी जमा हो गया है और ये हल्का हल्का वैसे ही गर्म है जैसा कि एक घंटे बाद था और हम इसको निकालते हैं और यहाँ पे पाँच घंटे में हमारा जो दही है वो जम के तैयार हो गया है। अब मैं दिखाती हूँ कैसा दही जमा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद इसको मैं एक घंटे और रखती तो थोड़ा सा दही और अच्छा जम जाता, लेकिन ये वर्क कर रहा है, इसमें दही जम जाता है और थोड़ा सा टाइम लगता है। पाँच घंटे लगे, अगर पूरा बाउल भर देती तो शायद इसमें आठ से दस घंटे लग जाते। और इनके जो बॉक्स था ना उसमें लिखा भी था कि आठ से दस घंटे का टाइम लगता है दही को बनने में। अब आप समझ लीजिए कि आप जब दही जमाते हैं तो कितनी देर में जमता है, क्या ये गैजेट आपके लिए काम का है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहूँगी क्योंकि जम तो जमता है, टाइम भी मैंने आपको बता दिया ऑनेस्टली कितना टाइम लगता है। तो इसकी लिए मैं लिंक दे रही हूँ, अगर आपको चाहिए हो, आपको सही लगा हो कि हाँ आठ दस घंटे में जम जाएगा तो अच्छा है। सर्दियों में स्पेशली अच्छा है क्योंकि ये उतने टेम्परेचर को मेंटेन करता है, तो आप खरीद सकते हैं। ठीक है, तो लिंक मैंने दे दिया है ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इंस्टाग्राम पर आपको मेरी प्रोफाइल पर जाना है, वहाँ पर बायो में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आपको इस गैजेट की लिंक मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना। Bye bye.